हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Cricket Expert में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Sharjah Cricket Stadium जो कि UAE में स्थित है, तो इस Cricket pitch का प्रीव्यू करेंगे। एशिया कप में ज़्यादातर मुकाबले दुबई के स्टेडियम में होना है, लेकिन कुछ अहम और महत्वपूर्ण मुकाबले शारजाह की Cricket pitch पर भी होनी है। तो आज के इस वीडियो में हम शारजाह के पिच का प्रीव्यू करते हुए बताएंगे इस पर होने वाले मुकाबलों का क्या रंग रूप हमको देखने को मिलेगा, कैसा खेल यहाँ पर हो सकता है और कौन सी चीज़ यहाँ पर हावी होगी, बल्लेबाजी या फिर गेंदबाजी। तो वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, वीडियो को बिना कहीं स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर आल वाला बटन भी जरूर ऑन कर लीजिए, साथ ही वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। दोस्तों बात करें Sharjah Cricket Stadium के पिच की, तो ये बैलेंस पिच है और अगर यहाँ पर गेंदबाजी की सिनेरियो से बात करें तो ये धीमा पिच है, जहाँ पर स्पिनर्स को अच्छी खासी मदद मिलती है। इस पिच का पहला मुकाबला जो खेला जाना है 30 अगस्त को, और ये मुकाबला खेला जाएगा बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच, और इन दोनों ही टीमों के पास काफ़ी सारे बेहतरीन स्पिन गेंदबाज मौजूद हैं। इसके बाद जो अगला मुकाबला इस पिच का खेला जाएगा वो 2 सितंबर को खेला जाएगा, जहां पर पाकिस्तानी टीम किसी क्वालिफायर टीम से यहां पर टकराएगी, जबकि 3 सितंबर को ग्रुप बी के दोनों ही क्वालिफायर टीम इस वेन्यू पर आपस में क्रिकेट खेलेंगी। तो दोस्तों बात करें इस पिच की, तो ये धीमा पिच है और स्पिनर्स को अच्छी खासी मदद मिलती है, जबकि बल्लेबाजों के लहजे से अगर हम बात करें तो यहाँ पर बाउंड्रीज काफ़ी छोटी है, जहाँ पर आसानी से बल्लेबाज गेंद को सीमा रेखा के बाहर कर सकता है। तो इस लिहाज से यहाँ पर गेंद और बल्ले का अच्छा संघर्ष देखने को मिलता है। हालांकि हाल के कुछ समय में यहाँ पर जो मुकाबले देखे गए हैं, यहाँ पर बल्लेबाज स्कोर करने के लिए थोड़ा परेशान रहते हैं और गेंदबाज यहाँ पर एंजॉय करते हैं यहाँ की कंडीशन का। वैसे कुल मिला के यहाँ पर 25 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 16 मुकाबले जबकि 9 मुकाबले चेज करते हुए जीते गए हैं। बात करें एवरेज स्कोर की, तो पहले इनिंग का एवरेज स्कोर 150 का, जबकि दूसरे इनिंग का एवरेज स्कोर 125 का देखने को मिलता है। वेन्यू का हाईएस्ट टोटल अफगानिस्तानी टीम के पास ही है, जिन्होंने जिम्बाब्वे के खिलाफ इस वेन्यू पर 20 ओवरों के खेल में 6 विकेट पर 215 रन बनाए थे, जबकि लोएस्ट टोटल में नीदरलैंड की टीम श्रीलंका के सामने मात्र 10 ओवर खेलते हुए ही 44 रन बना के ऑल आउट हो गई थी। वहीं इस वेन्यू का हाईएस्ट स्कोर चेज श्रीलंका के नाम है, जो बांग्लादेश के खिलाफ चेज करते हुए सक्सेसफुली 172 रन बना के मुकाबला जीता था। तो लोएस्ट स्कोर डिफेंड में वेस्टइंडीज की टीम अपने 142 रन के स्कोर को बांग्लादेश के सामने सक्सेसफुली डिफेंड किया था।
वहीं दोस्तों हम बात करें इस वेन्यू की बाउंड्री साइज के बारे में तो ये छोटा ग्राउंड है जहां पर बाउंड्रीज भी काफ़ी छोटी हैं। यहाँ पर लॉन्ग ऑन की बाउंड्री बासठ मीटर की दूरी पर है तो स्ट्रेट बाउंड्री अंठावन मीटर, जबकि मिड विकेट बाउंड्री भी मात्र पैंसठ मीटर की दूरी पर है। तो इसी रेंज में यहाँ पर ज़्यादातर चारों ओर की बाउंड्री साठ से पैंसठ मीटर के रेंज में देखने को मिलती है। वैसे इस वेन्यू पर एशिया कप के में भाग लेने वाली टीमों का परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो बांग्लादेश ने यहाँ पर दो मुकाबले खेले हैं और दोनों में ही बांग्लादेश को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि अफगानी टीम का परफॉर्मेंस इस वेन्यू पर काफ़ी बेहतर लग रहा है। अफगानिस्तान ने कुल मिला के इस वेन्यू पर तेरह मुकाबले खेले हैं, जिसमें दस में जीत और केवल तीन मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। पाकिस्तानी टीम की बात करें, जिसको कि दो सितंबर को यहाँ पर एक मुकाबला खेलना है क्वालिफायर टीम के सामने, तो पाकिस्तान ने कुल मिला के यहाँ पर चार टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं, जिसमें से पाकिस्तानी टीम अजेय रही है, तीन मुकाबले जीते हैं, जबकि एक मुकाबले का रिजल्ट नहीं निकल सका था। वहीं दोस्तों बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच head to head T twenty international format में अगर हम देखें तो दोनों देशों के बीच कुल मिला के आठ टी ट्वेंटी हुए हैं, जिसमें तीन मुकाबले बांग्लादेश ने तो पांच मुकाबले अफगानी टीम ने जीता है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच होने वाले इस टी ट्वेंटी मुकाबले का क्या रिजल्ट निकलेगा? कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।